Hello friends, welcome to Krishna Creation. देखिए, आज जो ब्लाउज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ वो पहनने में बहुत ही डिसेंट लगता है। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है 80 सेंटीमीटर का लाइनिंग का फैब्रिक और मेन फैब्रिक भी मेरा 80 सेंटीमीटर है, लेकिन ये साड़ी का पीस है तो इसका जो अर्ज है वो 42 है। तो यहाँ पर मैं पहले आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। देखिए, यहाँ जो ब्लाउज़ मैं बना रही हूँ उसमें लेंथ हम लेंगे 14 इंच, चेस्ट 38 इंच है, वेस्ट राउंड यहाँ पर 32 इंच है, शोल्डर यहाँ पर आपको फुल लेने हैं क्योंकि ये एक कॉलर ब्लाउज़ है। तो यहाँ पर शोल्डर 15 इंच है और आर्म होल है 16.5। तो मैं यहाँ पर लाइनिंग पर कटिंग करूँगी पहले। इसके लिए आपको लाइनिंग को डबल फोल्ड करके बिछा लेना है। तो देखिए, सबसे पहले आप नीचे से कपड़े को एक सा कर लें और उसके बाद हम इसमें लेंथ लेंगे। तो 14 इंच रेडी चाहिए, इसलिए 15 इंच पर मैं एक निशान लगा देती हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर जितने फुल शोल्डर है ना उसका हाफ लेना है। तो फुल शोल्डर है 15, इसलिए मैं 7.5 इंच यानी 7.5 पर एक निशान लगाऊंगी। और यहाँ पर आर्म होल भी हम लेंगे 7.5। इसके साथ ही चेस्ट का फोर्थ पार्ट 9.5 में लूँगी। अब यहाँ पर वेस्ट राउंड है 32 इंच, उसका फोर्थ पार्ट आएगा 8 इंच और 1 इंच के यहाँ पर हम डाट लगाएंगे, 1.5 इंच यहाँ मार्जिन का जाएगा और यहाँ पर भी 1.5 इंच मार्जिन का जाएगा। अब इन दोनों निशानों को मैं मिला देती हूँ। अब यहाँ पर आपको आर्म होल के लिए निशान लगाना है। अब देखिए, इसमें नेक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ पर 7.5 इंच है ये पूरा, है ना, इसमें आपको 4 इंच का नेक लेना है, ठीक है। और यहाँ पर ये शोल्डर पर 3.5 बचा है, ठीक। अब यहाँ पर हाफ इंच हम शोल्डर डाउन करेंगे, जो सिलाई के बाद 1 इंच हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये ज़रूरी में शोल्डर डाउन करना है। अब बैक की जो डार्ट होती है वो इसके सेंटर में आपको लेनी है और इस डार्ट को आप 4 या 5 इंच जो ब्लाउज की लेंथ होती है उस हिसाब से हम इसे ले लेते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ हाफ इंच नेक डाउन करूँगी और अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। अब देखिए, बैक का पीस कट हो गया है और यहाँ पर आप आर्म होल को ज़रूर मेज़र कर लें अपने हिसाब से, क्योंकि यहाँ हमने हाफ इंच कम किया हुआ होता है। अगर आपको ये आर्म होल का मेज़रमेंट कम हो तो आप इसे और डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर इसे रखेंगे और ये हाफ इंच की पट्टी हम यहाँ आई हुक के लिए छोड़ देते हैं और इसे सेम टू सेम ट्रेस कर लेते हैं। अब इसे मैं हटा दूँगी। यहाँ पर आप नेक के लिए ये लाइन बना लें जिससे आपको नेक मेज़र करने में आसानी रहे। अब देखिए, अब आपको देखना है कि नेक आपको कितना लेना है। तो मैं यहाँ से, क्योंकि कॉलर इस तरह से लगेगा ना, तो मैं यहाँ से इसे 10 इंच पर ले रही हूँ। अब आर्म होल पर भी हम शेप लगा लेंगे। अब आपको यहाँ पर बेल्ट लेना है। चूँकि मैं बेल्ट यहीं से निकालूंगी इसलिए मैं 1 इंच ऐड कर लेती हूँ। यहाँ से 3 इंच और यहाँ से 3 इंच, ये हमने सेम ले लिया।
अब इसके हाफ इंच ऊपर हम निशान लगाकर बेल्ट का निशान बना लेंगे। तो ये आपका बेल्ट हो गया। अब आपको यहाँ लगाना है प्रिंसेस लाइन का निशान, ऊपर से 11 इंच और यहाँ से 3.8। तो ये हो गया बस्ट पॉइंट। तो देखिए फ्रेंड्स, 11 इंच पर इसका बस्ट पॉइंट आया है, क्योंकि 9.5 में 1 इंच हम प्लस करेंगे 10.5 और हाफ इंच सिलाई मार्जिन, तो 11 इंच आएगा और यहाँ से आएगा 3.8। ठीक है, तो अब आपको इसे हल्का सा तिरछा करना है इस साइड और इसे हम बस्ट की साइड इस तरह से मिला लेंगे। ठीक है, अब आपको यहाँ पर डाट लगानी है। तो डाट मैं यहाँ लगा रही हूँ 3 इंच की और बड़े साइज़ में हम इस तरह से गोलाई लेते हुए इस तरह डाट ले लेंगे। इसे मैंने हाफ इंच नीचे कर लिया है और इसे भी, क्योंकि जब हम 2.5 या 3 इंच की डाट लगाते हैं ना, तो ये यहाँ से जब सिलाई होगी तो आपका कपड़ा यहाँ से ऊंचा हो जाएगा। तो उसके लिए मैंने हाफ हाफ इंच यहाँ नीचे ले लिया है और इसे हमको मिलाना है अपने बेल्ट से। ये देखिए, इस तरह से जब हम बेल्ट को लगाएंगे तो ये बेल्ट आपकी जो कमर में बिल्कुल अच्छे से फिट हो जाएगा और वो ऊपर की साइड नहीं चढ़ेगा। ठीक है, अब ये हो गया। अब आपको अपना कमर का नाप लेना है। तो कमर है 32 इंच है ना, तो यहाँ से ये आई हुक की पट्टी को कहीं भी मार्जिन में नहीं लेना है, हमको कहीं भी नहीं गिनना है, उसके अलग ही हमको निशान लगाना है। अब यहाँ से ये लिया मैंने और ये रखा यहाँ पर। अब देखिए 8 इंच कहाँ आ रहा है, यहाँ। उसके बाद 1.5 इंच हमारा मार्जिन ये हो गया। ठीक, अब इन दोनों को जब कट करेंगे हम तो सिलाई के लिए भी कपड़ा चाहिए, तो 1 इंच हम और यहाँ ऐड कर लेंगे। तो ये वाली जो कटिंग है ना, ये यहाँ तक जाएगी। अब ऊपर की साइड भी ये जो कटिंग होगी तो यहाँ सिलाई के लिए कपड़ा चाहिए ना, तो ये 1 इंच आपको यहाँ से बढ़ा लेना है। अब इन दोनों को हम मिला लेते हैं। ठीक है, तो ये इसका हो गया फर्स्ट पार्ट, ये हो गया सेकंड पार्ट, ये हो गया थर्ड पार्ट। तो बेल्ट को तो हम यहीं तक कट करेंगे, लेकिन ये वाला जो हिस्सा है उसे यहाँ तक कट करेंगे। अब मैं आपको इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारे अस्तर की कटिंग हो गई है। अब इसी पार्ट को आपको सेम रखना है अपने मेन फैब्रिक पर और इसे कट करना है। तो सेम डबल फोल्ड पर ही हम इसे सेट कर लेंगे।
तो देखिए हमने ये चारों पीस सेट कर लिए हैं और यहाँ पर मेरे को स्लीव्स के लिए अच्छा खासा कपड़ा यहाँ बच गया है। तो अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये बैक के और फ्रंट के पीस कट कर लिए हैं। ठीक है, अब आपको स्लीव्स कट करनी है। तो जो स्लीव्स का कपड़ा हमारे पास बचा है उसे हम करेंगे 4 फोल्ड। 4 फोल्ड करने के बाद आपको देखना है कि आपको कितनी लंबी स्लीव्स लेनी है। तो ये हाफ इंच तो इसके अंदर सिलाई में चला जाएगा। ठीक है, मैं यहाँ स्लीव्स में लाइनिंग नहीं यूज़ कर रही हूँ, तो ये हाफ इंच अंदर चला जाएगा। यहाँ से हम स्लीव्स की लंबाई ले लेंगे। तो मैं ले रही हूँ 11.5 इंच पर। हाफ इंच यहाँ से सिलाई में जाएगा और 11 इंच की मेरी स्लीव्स रेडी होगी। अब यहाँ पर चूँकि इसकी चौड़ाई है 8 इंच और हमको चाहिए 9.5 इंच, तो हम इसमें यहाँ जोड़ लगाएंगे। ये एक्स्ट्रा कपड़ा है जो हमें इसका कॉलर बनाने में काम आएगा। ठीक, अब यहाँ पर देखिए, पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि जब आपका कपड़ा यहाँ से कम हो तो आपको पूरे में जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक स्लीव्स को एक कागज़ के ऊपर कट कीजिए, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, और फिर इसे इसके ऊपर हम रखेंगे जब, तो देखिए आपको पता रहेगा कि आपको कितना जोड़ लगाना है। तो हमें सिर्फ इस स्लीव्स में यहाँ पर थोड़ा सा जोड़ लगाना है और यहाँ पर थोड़ा जोड़ लगाना है। ठीक है, तो इस हिसाब से हम इसमें जोड़ लगा लेंगे और उसके बाद आप स्लीव्स को कट कर लीजिए। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है, आप कम कपड़े में भी लॉन्ग स्लीव्स को बना सकते हैं। ठीक है, तो इसी स्लीव्स के हिसाब से मैं यहाँ पर इसमें स्लीव्स को रेडी कर लूँगी। और अब जो हमने फ्रंट और बैक के पीस कट किए हैं उन्हें रेडी करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि बैक का पीस हम सेम उसी तरीके से रेडी करेंगे कि इन दोनों को एक दूसरे के अपोजिट रखेंगे। मैं यहाँ से सिलाई लगाऊंगी, पलटूंगी, पलटने के बाद डार्ट लगाऊंगी, चारों तरफ से अटैच करूंगी। ठीक है, सेम इसी तरीके से आपको इस बेल्ट को तैयार करना है। यहाँ से सिलना है, पलटना है और चारों तरफ से अटैच करना है। लेकिन ये वाले जो पीस हैं इन्हें सेम आपको एज it is एक दूसरे के ऊपर रखना है। आप चाहें तो फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे आप इसे ऐसा का ऐसा डॉट लगाकर चिपका देंगे तो आपकी सिलाई की मेहनत बच जाएगी, उतना टाइम भी बच जाएगा। तो मैं यहाँ पर पहले इन्हें तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इन दोनों कपड़ों को एक दूसरे के साथ सिलकर अटैच कर लिया है और बेल्ट को यहाँ से मैंने पलट कर रेडी कर लिया है। इसी के साथ ये फ्रंट के पीस रेडी हो गए। अब जो बैक का पीस था ना, उसे भी मैंने यहाँ नीचे से पलटा और डार्ट लगाकर चारों तरफ से अटैच कर लिया। ठीक है, ये बैक का पीस भी रेडी हो गया मेरा। और जो स्लीव्स थी जो मैंने आपको दिखाई थी ना कि हमें थोड़ा सा ही कपड़ा ज्वाइन करना था, देखिए यहाँ पर मैंने ये जोड़ लगा लिए हैं। तो इस तरह से, और इसका जो आगे की पट्टी थी ये मैंने फोल्ड कर ली है। तो इस तरह से मेरी ये दोनों स्लीव्स रेडी हो गई हैं। ठीक है, दोनों में थोड़ा थोड़ा हमने जोड़ लगा दिया तो पूरी हमारी लंबाई भी आ गई है स्लीव्स की और चौड़ाई भी आ गई है। तो इस तरह से अब हमारे कपड़े तो रेडी हो गए हैं, अब इन्हें अटैच करना है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि इस टुक्की को इसके साथ आप अटैच करेंगे।
19-20 आपका ये वाला हिस्सा अगर बड़ा निकले तो आप यहाँ से इसे कट करके बराबर कर दीजिए, क्योंकि हमने हाफ हाफ इंच दोनों में बढ़ाया था ना, तो क्या होता है कि ये वाला हिस्सा कर्व में जाता है तो ये हिस्सा बड़ा हो जाता है और ये वाला स्ट्रेट है। तो जब हम इसे सिलेंगे तो देखिए यहाँ से मैं इसे इस तरह से पूरी टुक्की को अटैच करूँगी तो मेरा थोड़ा सा ये वाला हिस्सा बड़ा होगा, ठीक है, तो उसे हम कट कर देंगे। इसी तरह से आप इन दोनों को अटैच कर लीजिए और उसके बाद हम इसमें नीचे बेल्ट अटैच कर लेंगे। तो ये फ्रंट के पीस मैं रेडी कर लेती हूँ। तो पहले मैं इन दोनों को अटैच करूँगी। तो देखिए ये भी आपको यहाँ झोल दिख रही है, लेकिन जब ये यहाँ पैक हो जाएगा ना, मतलब कमर पे जब टाइट होके पहना होगा, तो ये जो जितना भी एक्स्ट्रा इसमें ये बल जा रहा है ये सब यहाँ पफ के पास आ जाएगा और आपका ब्लाउज की फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो ये 3 पीस प्रिंसेस कट का एक पीस मैंने तैयार कर लिया है और इसी तरीके से मैं दूसरा पीस तैयार करती हूँ। तो देखिए यहाँ पर दोनों पीस मैंने फ्रंट के रेडी कर लिए हैं और बैक का पीस हमारा रेडी था, तो शोल्डर जॉइन कर लेती हूँ मैं और इसमें स्लीव्स अटैच कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों स्लीव्स इसमें अटैच कर ली हैं। अब हमें इसमें फिटिंग देनी है और फिटिंग देने के साथ ही इसमें लगाना है कॉलर। तो यहाँ पर आप इसको यहाँ से नापिए, देखिए इसके इस साइड से हम नापना शुरू करेंगे तो यहाँ से आता है ये 40 इंच, यानी हम 41 इंच की एक पट्टी तैयार करेंगे कॉलर के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, 1.25 इंच की ऐसे कैनवास की पट्टी तैयार करनी है 40 इंच की।
अब देखिए इन दोनों पट्टियों को मैंने सिल लिया है। अब इसे आप नापिए पूरा 40 इंच। आपके ब्लाउज की जितनी लेंथ हो ना, एक पर्दे से लेकर दूसरे पर्दे तक, उसमें आपको 1 इंच और जोड़ना है क्योंकि हम हाफ हाफ इंच नीचे मोड़ेंगे। अब इसे हमें चिपकाना है अपने मेन फैब्रिक पर। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक 4 इंच की पट्टी लेकर इसके ऊपर ये कैनवास की पट्टी जो 1.25 इंच की थी ना, 1.2 इंच की, वो मैंने चिपका ली और इसे इस तरह फोल्ड करके प्रेस कर ली है। ठीक है, अगर आपके पास कैनवास नहीं हो तो आप अस्तर और मेन फैब्रिक का कपड़ा लेकर डबल कर सकते हैं, जिससे थोड़ा सा वो मोटा हो जाए। अब यहाँ पर मैं एक सिलाई लगा लेती हूँ, ये जो कैनवास की पट्टी है ना उसके पास। देखिए अब इसके बाद यहाँ पर जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है इस कपड़े को हम काटेंगे और उतना ही कपड़ा छोड़ेंगे जितना मुझे यहाँ सिलाई में दबाना है। और अगर आपके पास इंटरलॉक की सुविधा है तो आप इस पट्टी को इंटरलॉक कर लीजिए, जिससे यहाँ से धागे वगैरह नहीं निकलें। तो देखिए ये एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने इसमें से निकाल दिया और जितना मुझे सिलाई में दबाना है उतना ही मैंने यहाँ रखा है। अब यहाँ पर एक सेंटर पॉइंट ले लेती हूँ मैं। अब इसे हम अपने ब्लाउज़ में अटैच करेंगे। तो देखिए ये इसका सेंटर पॉइंट है, यहाँ से मैं इसका सेंटर पॉइंट यहाँ रखूँगी इस तरह से और इसे पिन अप कर दूँगी। अब आप यहाँ से इसे पूरा नापिए, या चाहें तो आधी सिलाई हम इधर से लगा लेते हैं जिससे नापने का प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। और जो सिलाई मैंने यहाँ लगाई है ना कैनवास के पास, सेम वहीं आपको सिलाई मारनी है। तो आधा मैं इधर से सिल लेती हूँ। हमने कॉलर अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर अगर आपका ये धागे निकलने वाला कपड़ा है ना, तो पहले आप इसके ऊपर एक इंटरलॉक कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं यहाँ कॉर्नर पर सिर्फ एक सिलाई चला लेती हूँ अभी।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये कॉलर लग गया है और इसी कॉलर में आपको एक को आई की पट्टी बनानी है और एक को हुक की पट्टी बनानी है और यहाँ तक आपका ये इस तरह से पैक हो जाएगा। इसलिए हमने इसका नेक इतना डीप लिया था और यहाँ पे आपका ये कॉलर आ जाएगा। तो ये इस तरह की स्टाइल रहेगी। अब मैं इसमें फिटिंग कर लेती हूँ, फिर आपको इसका लुक दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी फ़िटिंग पूरी लगा ली है और अब ये ब्लाउज़ हमारा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए यहाँ पर आपको हुक लगाने हैं इन्हीं पट्टियों के ऊपर, और आप चाहें तो यहाँ पर कैनवास नहीं लगाएं, आप अस्तर के कपड़े की पट्टी लगा सकते हैं। अब देखिए मैं इसे बताती हूँ। इसमें मैंने नीचे से ये सिर्फ 4 हुक लगाए हैं क्योंकि ये पट्टी ही एक दूसरे के ऊपर इस तरह से ओवरलैप हो जाती है, तो आपका जो नेक है ना वो यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। मतलब आपके नेक की जो गहराई है वो 6.5 इंच तक ही रह जाती है, इसलिए हमने इस नेक को इतना डीप लिया था। देखिए बिल्कुल न्यू डिज़ाइन है और न्यू स्टाइल का कॉलर है और देखिए ये इसका बैक पोर्शन है और ऑफिस वेयर के लिए ये बहुत ही लुकिंग वाइज नाइस रहेगा अगर आप इसे बनवाते हैं तो। बहुत सिंपल डिज़ाइन है और जैसे कि आपकी रिक्वेस्ट थी कि 3 पीस प्रिंसेस कट में आपको ब्लाउज़ की कटिंग सीखना थी, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया और आप इस वीडियो को देखकर अपना ब्लाउज़ बनाएं तो उसका पिक मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर शेयर करें और इसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और पेज को फॉलो कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।